महाराष्ट्र चुनाव में जीत के लिए महायुति में रणनीति तैयार। महायुति के नेताओं को Amit Shah का साफ संदेश, ध्यान रहे कि बागी खड़े ना हो पाए। Amit Shah Amit Shah की मीटिंग से बौखलाए संजय राउत। महाराष्ट्र में 20 तारीख को voting और 23 तारीख को रिजल्ट आएंगे और इससे ठीक पहले बैठकों का दौर जारी है। एक तरफ महायुति जिसके अंदर सीट बंटवारे को लेकर सारी चीजें सेट हो चुकी है, तो दूसरी तरफ maha vikas aghadi जिसके अंदर अभी भी सीट बंटवारे को लेकर पेच फंसा हुआ है। अब महायुति की रणनीति आगे कैसे होगी, किस तरीके से महायुति महाराष्ट्र में जीत हासिल कर सकती है, तमाम मुद्दों पर चर्चा के लिए दिल्ली के गृह मंत्री Amit Shah के साथ महायुति के नेताओं की बैठक हुई। इस बैठक में मुख्यमंत्री eknath shinde, devendra fadnavis, चंद्रशेखर बावनकुले, अजीत पवार, प्रफुल्ल पटेल, सुनील तटकरे शामिल थे। जानकारी के मुताबिक महायुति की बातचीत भी सफल रही है। वहीं इस बैठक से संजय राउत भी बौखलाए नजर आए। क्या हुआ इस बैठक में? Amit Shah के साथ महायुति के नेताओं की चर्चा सकारात्मक और सफल रही और यह चर्चा अच्छे वातावरण, हंसी मजाक के माहौल में ही हुई, जिसमें तय हुआ कि सीटों की संख्या या पसंद की सीटों की बजाय महायुति का मकसद जीत कर फिर महाराष्ट्र में सरकार बनाना है। दरअसल तीनों दल अपने उम्मीदवारों की पहली सूची जारी कर चुके हैं। अभी 106 सीटें ऐसी हैं जिस पर उम्मीदवारों के नाम का ऐलान नहीं हुआ है। इनमें से 23-24 सीटें ऐसी थी जिस पर तीनों ही दल दावा कर रहे थे और इसी मसले को लेकर जो है बैठक बुलाई गई थी। बागियों को लेकर Amit Shah ने सख्त निर्देश दे दिए हैं। आपको बता दें कि इस बैठक में जो है आगे की अंतिम दौर की चर्चा महाराष्ट्र में होने वाली है, जिसमें बची सीटों को लेकर अंतिम फैसला तीनों दलों के नेताओं के बीच होगा। लेकिन इस बैठक में Amit Shah बागियों को लेकर सख्त नजर आए। गृह मंत्री Amit Shah ने अजीत पवार और eknath shinde को साफ शब्दों में कहा कि यह सुनिश्चित किया जाए कि बागी खड़े ना हो। इस बात का अंदेशा है कि जिस दावेदार या पार्टी को टिकट ना मिले वो बागी होकर गठबंधन के प्रत्याशी को नुकसान पहुंचा सकता है। ऐसे में यह तय हुआ कि महायुति में कोई भी दल बागियों को ना खड़ा करेगा, ना ही परोक्ष समर्थन देगा। तीनों ही दल एक साथ एक होकर चुनाव लड़ेंगे। बैठक में यह भी तय हुआ कि महाराष्ट्र में महायुति साझा घोषणा पत्र जारी करेगी। महायुति में शामिल घटक दल BJP, Shiv sena और एनसीपी अपना अलग-अलग घोषणा पत्र पेश नहीं करेंगे, बल्कि एक ही घोषणा पत्र पेश करेंगे। अगले हफ्ते महायुति का घोषणा पत्र आने की संभावना है। साथ ही यह भी जानकारी सामने आई है कि विधानसभा चुनाव के लिए तीनों पार्टियां अलग-अलग प्रचार नहीं करेगी, बल्कि मिलकर प्रचार करेगी। अब ऐसे में आपने देखा कि किस तरीके से Amit Shah ने आगे की रणनीति तैयार कर ली है। उन्होंने किसी भी तरीके से अलग थलग पड़ने से जो है मना किया है और एक साथ चुनाव लड़ने की बात जो है कह दी है। हर चीज एक साथ मिलकर करने पर उन्होंने जोर दिया है। वहीं आपको बता दें कि महाराष्ट्र में महायुति की सीट आवंटन का अंतिम फॉर्मूला जल्द घोषित किया जाएगा और BJP 150 सीटों पर चुनाव लड़ सकती है। BJP के महाराष्ट्र उम्मीदवारों की दूसरी सूची भी तैयार है, जो कि आज देर रात या कल जारी हो सकती है। इसके साथ ही आपको बता दें कि महाराष्ट्र में जो है नवंबर सात से नवंबर चौदह के बीच PM Modi की ज्यादातर रैलियां होगी। PM Modi महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव में आठ से दस रैलियां कर सकते हैं, क्योंकि हमेशा हर चुनाव में जीत के लिए Modi फैक्टर बहुत ज्यादा जरूरी रहा है। ऐसे में महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव में महायुति और MVA दोनों ही खेमे में सीट बंटवारे पर अब तक अंतिम सहमति नहीं बनी है। इस बीच Shiv sena के प्रमुख और महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री eknath shinde के दिल्ली दौरे पर Shiv sena यूबीटी के सांसद संजय राउत ने तंज कसा है और संजय राउत ने कहा कि eknath shinde पास जो Shiv sena बची है उस Shiv sena का हाईकमान दिल्ली में Amit Shah के घर पर है। हमारी Shiv sena जो ओरिजिनल है, जो बाला साहब की Shiv sena है, उसने कभी सीट शेयरिंग के लिए दिल्ली जाने की नौबत नहीं आई। उनका ये बयान है कि जो है वो कह रही हैं कि प्रमोद महाजन, गोपीनाथ मुंडे या लाल कृष्ण आडवाणी साहब या जो भी BJP के नेता थे वे Mumbai आते थे और बाला साहब से बात करते थे। ये जो डुप्लीकेट Shiv sena है उनके बॉस दिल्ली में बैठे हैं, उनके दरबार में ही जाना पड़ेगा, तीन तीन चार चार दिन बैठना पड़ेगा, उठक बैठक करना पड़ेगा, वो तो करना ही पड़ेगा। उन्होंने आगे कहा कि वो ओरिजिनल पार्टी नहीं है, ये तो नॉन बायोलॉजिकल Shiv sena है जो जन्म देता है उनके साथ रहना पड़ता है। Amit Shah ने नॉन बायोलॉजिकल Shiv sena को जन्म दिया है, मुर्गी भी उनकी और अंडा भी उनका है। बता दें कि जिस तरीके से ये कह रही हैं, अब आपको बता दें कि खुद BJP के ही नेता बावनकुले बात कह चुके हैं कि पहले सीट बंटवारे को लेकर जो है uddhav thackeray के मातोश्री पर चर्चा होती थी और अब अपने मुख्यमंत्री पद को लेकर या फिर उनको जो अगर कुछ चाहिए तो उनके लिए उन्हें दिल्ली में अब जो है अगर शरद पवार के चक्कर काटने पड़ते हैं, Congress के आला कमान के चक्कर काटने पड़ते हैं, तो उनकी स्थिति बहुत ज्यादा खराब हो चुकी है। अब इसी पर कहीं ना कहीं संजय राउत जो है Amit Shah से भी मुलाकात हुई तो संजय राउत भी इस पर तंज कसते हुए नजर आए। बता दें कि eknath shinde की Shiv sena महायुति में शामिल है। Shiv sena के साथ महायुति में BJP और अजीत पवार की पार्टी है और वो इसकी मुका और उनका जो मुकाबला है वो maha vikas aghadi से है। MVA में uddhav thackeray की Shiv sena, यूबीटी, Congress और शरद पवार एनसीपी शामिल है। संजय राउत ने MVA में सीट बंटवारे पर भी कहा कि जल्द ही इसकी घोषणा की जाएगी। ज्यादातर सीटों पर सहमति बन चुकी है और ये बयान लगातार वो दे रही हैं, लेकिन उनका जो आपका ये कि जो समर्थन है इसमें ये निकल कर सामने नहीं आ रहा है। किसी तरीके से उनकी सहमति, आम सहमति इस पर नहीं बन पा रही है, जो ये बता रही है कि इनके बीच आपसी मतभेद जो है वो बहुत ज्यादा है। स्थिति इनके हाथ से निकल चुकी है, अब जो है उनके हाथ में कुछ नहीं है। सीट बंटवारे को हमने आपको बताया कि किस तरीके से maha vikas aghadi में अभी भी पेच फंसा हुआ है। पिचासी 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 का ये नारा दे रही है और पिचासी इस पिचासी इस पिचासी पर ये टिके हुए हैं और ये इतना ज्यादा इनके अंदर कंपटीशन है, इतना ज्यादा आप कह सकते हैं इनके अंदर फ्रिक्शन है कि ये किसी को भी एक सीट ज्यादा देने को तैयार नहीं है। एक सीट कोई ज्यादा अपना लड़ ले, इस चीज का भी वो पूरा पूरा जो है ध्यान रख रही है, इस चीज का भी पूरा पूरा जो है उनके द्वारा आप कह सकते हैं कि ख्याल रखा जा रहा है और इसे लेकर ही आगे चर्चा चल रही है, इसे लेकर ही सारी चीजें जो है देखने के लिए मिल रही है।
साफ तौर पर महायुति के अंदर चीजें एज इट इज नहीं है। साफ तौर पर maha vikas aghadi के अंदर जैसे दिखाने का प्रयास कर रही हैं कि ऑल इज वेल, ऐसा कुछ भी नहीं है। महायुति के अंदर जहां सब कुछ ठीक चल रहा है और Amit Shah ने ये जो है बैठक की और इस बैठक में उन्होंने साफ कहा है कि जो लोग भी बागी है या एक दूसरे के खिलाफ है, यानी मगर वो महायुति का आप कह सकते हैं हिस्सा है, लेकिन महायुति के हिस्सा होने के बावजूद अगर ऐसा है कि अजीत पवार गुट के कोई ऐसा नेता है जो eknath shinde को पसंद नहीं कर रहे या eknath shinde गुट का कोई ऐसा नेता जो अजीत पवार को पसंद नहीं कर रहे, ऐसे लोगों को टिकट नहीं देना है। जो लोग एक साथ मिलकर एक साथ चुनाव लड़के एक साथ जो है अगर आप कहेंगे कि जीत दर्ज कराना चाहते हैं उनको ही मौका मिलेगा। तो उन्होंने बागियों को लेकर साफ निर्देश दे दिए हैं कि बागियों को टिकट नहीं मिलेगा और जो लोग हैं, जो चीज़ें हैं, चाहे वो घोषणा पत्र हो, चाहे वो चुनाव लड़ने की बात हो, चाहे वो आप कह सकते हैं कि जनसभाओं की बात हो, उन्होंने कहा कि सब एक साथ एकजुट एक साथ मिलकर ही करने की जरूरत है, कुछ भी अलग-अलग नहीं जारी किया जाएगा या अलग थलग नहीं पढ़ा जाएगा और इस चीज का ध्यान रखना है कि एक साथ लड़ेंगे और एक साथ जीतेंगे। तो ये एक मंत्र जो है वो Amit Shah ने अब इस बैठक के दौरान अब नेताओं को जो है महायुति के दे दिया है। आने वाले समय में कहा जा रहा है कि जो बची हुई सीटें हैं उस पर ही जल्द ही घोषणा उम्मीदवारों के नाम की कर दी जाएगी, जिससे हम आपको रखेंगे अपडेटेड। फिलहाल के लिए हमने आपको जो पूरा मामला है विस्तार से बताया। इस मामले पर अब आपकी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर से जरूर साझा करिएगा।